हेलो एवरीवन, मैं हूं अशोक और आज की video में मैं आपको दो ऐसे तरीके बताऊंगा जिससे आप किसी भी कंप्यूटर या laptop का system configuration चेक कर सकते हो। दोस्तों, video को स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप video को अंत तक ज़रूर देखें, क्योंकि video के बीच में आपको कोई ना कोई नॉलेजेबल टिप्स ज़रूर मिलेगी। System configuration चेक करने के लिए हम दिस पीसी को राइट क्लिक करेंगे और इसकी प्रॉपर्टी में क्लिक करेंगे। आपके सामने में सिस्टम की configuration आ चुका है। इसमें विंडोज़ 10 इंस्टॉल्ड है, processor Intel core i seven two point nine gigahertz का है, रैम चार जी बी की है और ऑपरेटिंग सिस्टम 64 बिट का है। जब भी हम इंटरनेट से कोई भी ड्राइवर या सॉफ्टवेयर डाउनलोड करते हैं तो हमें अपने कंप्यूटर में इंस्टॉल्ड ऑपरेटिंग सिस्टम और ऑपरेटिंग सिस्टम कितने बिट का है ये ज़रूर पता होना चाहिए। दोस्तों, अगर हमें देखना है कि हमारे कंप्यूटर में हार्ड डिस्क की कैपेसिटी क्या है या कितने जीबी की हार्ड डिस्क हमारे कंप्यूटर में इंस्टॉल्ड है, तो उसके लिए हम दिस पीसी को डबल क्लिक करेंगे और जितनी भी ड्राइव्स आपके कंप्यूटर में हैं उन सब की कैपेसिटी को ऐड कर लेंगे। जैसे यहाँ पर हमें दिखा रहा है कि सी ड्राइव में नौ सौ ग्यारह जी बी हार्ड डिस्क है। हार्ड डिस्क का जो सी ड्राइव का जो साइज़ है वो नौ सौ ग्यारह जी बी है और डी का एटीन जी बी के आसपास है। आप राइट क्लिक करके भी प्रॉपर्टी में चेक कर सकते हैं, तो ये शो करता है कि आपकी सी ड्राइव नौ सौ ग्यारह जी बी की है। ऐसे आप टोटल जितने भी ड्राइव्स हैं उनको ऐड कर सकते हैं। पर दोस्तों, ये सही तरीका किसी भी हार्ड डिस्क को चेक करने का नहीं है, उसकी कैपेसिटी को चेक करने का नहीं है, क्योंकि हो सकता है कि आपकी हार्ड डिस्क का कोई ऐसा पार्टीशन हो जो कि अनअलोकेटेड हो, तो वो आपको यहाँ शो नहीं करेगा, तो जिससे कि आप टोटल हार्ड डिस्क की कैपेसिटी नहीं जान सकते। इसके लिए सही तरीका है कि आप दिस पीसी को राइट क्लिक कीजिए, मैनेज को क्लिक कीजिए और डिस्क मैनेजमेंट, डिस्क मैनेजमेंट में क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर सारे पार्टीशन दिखा देगा, कितनी हार्ड डिस्क है वो भी दिखा देगा। अभी एक ही हार्ड डिस्क हमारे इसमें इंस्टॉल्ड है और जिसकी कैपेसिटी यहाँ पे आपको शो हो रही है nine three one point three nine G B, नौ सौ इकतीस जी बी की ये हार्ड डिस्क आपको शो कर रही है। दोस्तों, आपने गौर किया होगा, कभी भी आप कोई पेन ड्राइव को किसी कंप्यूटर पे लगा के देखिए, अगर आठ जी बी की पेन ड्राइव है तो वो आपको सेवन पॉइंट समथिंग जी बी ही शो करेगा।
और ऐसे ही अगर चार जी बी की है तो उससे कम करेगा। ऐसी हार्ड डिस्क अगर आपके कंप्यूटर में हज़ार जी बी की है तो वो नौ सौ इकतीस के आसपास आपको शो करेगी और पाँच सौ जी बी की है तो वो उससे भी कम आपको शो करेगी। तो ये ऐसा क्यों होता है, इसके लिए मैं एक अलग से video बनाऊंगा, क्योंकि ये video लंबी हो रही है, आप उस video को ज़रूर देखिएगा। दूसरा जो तरीका है सिस्टम की configuration को चेक करने का, वो है आप कमांड प्रॉम्प्ट से, यानी कि रन से, सॉरी कमांड प्रॉम्प्ट से नहीं, रन कमांड से आप चेक कर सकते हैं। दोस्तों दूसरी, दूसरे मेथड को स्टार्ट करने से पहले मैं फिर से आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि जिन लोगों ने भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए। रन कमांड ओपन करने के लिए हम सर्च बार में रन टाइप कर लेते हैं और एंटर कर देते हैं। और दूसरा तरीका है कि आप सीधे कीबोर्ड से विंडो प्लस आर दबाएंगे तब भी आपका रन कमांड आ जाता है। विंडो प्लस आर मैं प्रेस कर दे रहा हूं तो रन कमांड आ गया है। यहाँ पर आप D X D I A G, D X D I A G आप टाइप करेंगे रन कमांड में और एंटर कर देंगे या ओके कर देंगे, तो आपके सिस्टम का जो भी configuration है वो आपके सामने में आ चुका है। आपका डायग्नोस्टिक टूल ओपन हो चुका है, जिसमें कि आपकी सिस्टम की इंफॉर्मेशन दी रहती है। कंप्यूटर का नेम क्या है, ऑपरेटिंग सिस्टम कौन सा है, कितने बिट का है, सिस्टम का मैन्युफैक्चरर कौन है, यानी कि कौन सी कंपनी का आपका कंप्यूटर है, कंप्यूटर का मॉडल नंबर या laptop का मॉडल नंबर, और आपका प्रोसेसर भी बताएगा कि इंटेल का core seven I core I seven है और टू पॉइंट नाइन गीगाहर्ट्ज़ का। रैम बता रहा है four zero nine six M B, यानी कि चार जी बी की रैम है। पेज फाइल यहाँ पे शो कर रहा है जो कि इतना एम बी यूज हो चुका है और इतना एम बी आपका अवेलेबल है। दोस्तों पेज फाइल क्या होता है, आपने वर्चुअल मेमोरी जरूर सुना होगा। दोस्तों आपके मैक एंड डॉस में जो है ये इसे वर्चुअल मेमोरी बोला जाता है, और जबकि आपके विंडोज़ में इसे पेज फाइल बोला जाता है। तो जो भी वर्चुअल मेमोरी है और पेज फाइल है ये सेम चीज़ है। अगर हम लाइनक्स की बात करें तो उस वहाँ पर स्वैप पार्टीशन के नाम से इसे जाना जाता है। और ये video अगर हम इस पर बात करेंगे तो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी, इसलिए video को यहीं पे एंड करते हैं। तो दोस्तों आपको video कैसी लगी, आप video को लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए। धन्यवाद।